आज हम बना रहे हैं दीफलोव हम नाज कर लेते हैं होने ताथ इसको फ्राइ कर लेते हैं बीड को मैंने गला लिया था उसमें मैंने लस्थन अद्रक प्याज और साबस गरम मसाले वो शामिल किये थे जिसमें तार्ची नहीं थी मोटी लाइची थी सौंफ खुश्क धनिया नमक ये शामिल करके मैंने अच्छा से गला लिया गो जब अच्छे से गॉल्डन ब्राम हो जाएंगे फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे प्याज जो हुच्टिकन हो चुकिया हम इसमें परोशा पानी शामिल करेंगे और इसको बखा लगा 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 लगाएंगे जब कानी शालो हुआ है अच्छा लगा लगा हो जाएंगे प्रफ़ा हुआ है यद लगा दोड़ टामिल करेंगे यह सामल करके हम इसको भून लेंगे जब तक के लसन की जब हमां से वो फतम हो जाए प्लेड में बिता जोगे में इसको पाने नाग के उत्रा नहीं निकाल लेंगे में एक बिता नाग के उसको अजाए ने देखो और यूजा नागए विव को एक गला के रखता हुआ है और यू विव को घ्ला लेए तक काल लेका है नागा वाहता है रोड़ां विव को कि आदे नागा पिता नागा लाएट नागा अब हम इसमें से गोष्ट को अलादा कर लेंगे और रिफनी को अलग से कर लेंगे और जो गोष्ट है वो फिर हम चालो में शामिल करेंगे अलग संग अब शामिल कर दोती है अब जैसे के सब मालम् हूं आए कि आंनेวाली है। उसकी दिल रहा है और यहां हम संपम सर्दीब में दो अप breeze होती हमाट कर दो आज जिया डोग सीज होती है अब भगी तुबस क्मीं होती है कर से से पत्रो만 दोबहाय से न गाए जो था जाता है और बीज लाओ दो इती तो को जाचा दो यह कुन आपका नोगिने से सबूंआए जीघक लाओ लूगाँ आप हम इसने नमक शामिल करादेंगे तो इसने नमक शामिल करोंगी आमाचा मेरी रश्या झालत मैं हम्में ख़ुमा मिसमें हरासा कुचुदे एा या ये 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 येजरिया है तम पिए अचे डेठक मच ये सामिल कर देने कर देखे दें लेकर अगपिक पंद लाओ निया तो इनका मैंने इसका पेस्क त्यार का लिया था यह हम इसमें शामिल करके इसको अच्छे से बहुन लेते हैं जब ही आप कुकिंग करें आप दिल से करें कोशिश करें कि आप क्या पूरा ध्यान तो जो जो आप कुकिंग नहीं हो तो इससे फिर आप यह होगा कि आपके खाने जो है न वह बहुत ही मज़े के बनेगी बेश्क मैं आपको तरीका बताती हूं सब कुछ करती हूं लेकिन जब तक आप दिलो जान से दमाग से अपने कुकिंग पर नहीं आपका ध्यान होगा तो उसमें खानों में टेस्ट नहीं आएगा और जब टेस्ट नहीं आएगा बेशक जितनी मर्जी अच्छी चीज अच्छे तरीके से प्रिजेंट होई भी हो अपने पूरी नियत और फ्लूस के साथ बनाएं और ताके ठाने वाले को भी मज़ा आए और वाव की तारीफ किये बिना रहना सके अच्छी मुझे बच्पन महीं बहुत शोग था मैं चोटी उमर से मैंने कुकिंग स्टार्ट कर दी थी कुकिंग का मुझे शोग था मैं श इस तरह बनता है फिर मैं सब को जाने खिलाती थी कि इसमें बताएं क्या कोई कमी है या फुछ ना फिर मुझे बड़े मेरे बताते से कि यह वह इस तरह जाना तो मैंने पनी हमी से जाहर है जादा कुकिंग उन से सिखी उपनी का यह तरी का सारा फॉलो करती हूं तो अलहम कि यह मेरा आपको यही मच्पर है कि जब भी खाना बनाए अल्ला का नाम लेकर शुरू करें और देखिये गाप कि इतना नवबर्दस की जयाना आपके खाने में जाइका और लोगत होगी पाई गया है वो बिसमाव पर आगे है देखिए वोच नमारा दिया वो बहुं चुक है अब हम इसमें छोड़ा सा इसावा गरम मसाला जो है वोच रामिल कर देंगे होसाव बिसमे तो यहार ख़ा सुसाव में हमने जो जो इखनी जयार कीतिह दी ज्यानि जने गलाए ता वह मरा एक्स्टर भीज़ज़ा कर देंगी कि एक किलो मेने गाइस नीनर में इसमें स्टार गाए इसमें दोू किलो जो पानी जाएगा तो वो हमने जो यखनी है वो इसमें शामिल कर देंगे पिर हम इसमें जो चावल हैं जो मैंने एक धंटा फैल भी घोर के रखेते हैं वो हम इसमें शामिल कर देंगे जो आपने बगोर के जरूर रखे जो आपने जो अच्छे से बनते हैं तो अब इसमें बॉयल आ जाएगा फिर हम इसमें चावल शामिल करते हैं अब इसमें चावल शामिल कर देते हैं अब हम इसमें थोड़ा सा सफैर जीरा स्टेज पर वह भी शामिल करेंगे और साथ में सुरफ जो वह दर्द्री वाली मेच है वह हम शामिल करेंगे यह अपनी में भी मैंने शामिल की थी अब मैं इसमें भी यह शामिल कर रहें और कितने इसका जाइका लगज़त हैं अब हर एक चीज पर जाएना बहुत जादा फरक पड़ता है जैसे मैंने शामिल किया हैं आप भी वैसे अगर शामिल करेंगे तो देखिएगा क्याव की भी राइस कितने मज़े के बनेंगे आप जो हम ढखके चावलों को पका लेते हैं कि इनका पाने भी खुश्क होज़े और चावल भी अच्छे से काल जाएं चावलों को पाने के तरिबन खुश्क हो चुका है अब हम इसको दम लगा देते हैं अज़े दमा लगाने से पहले हम ने इसमें थोड़ा सा स्प거든요 यह हमने इसको शामिल कर देना यख हम सीपेट दीर है था मीत आद में इस सना शामिल करतेया हुआते जूटारी हम दुर। दिलबर दर दादती हुश्क हो आता बहुत यह अच्छा लगता है इसके साथ मैं शामिल करूँगी थोड़ी सी हल्दी यह अंदर में इस तरह से शामिल करें लिए है चावज जो है वो देखें त्यार हो चुके हैं कितने जबरदस्त से अब हम इसको एक बड़तन में निकाल लेते हैं अगर आपको मेरी यह रैस्पी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अपना बहुत सा हया रखिएगा दो में याद रखिएगा मिलते हैं एक नही रैस्पी के साथ एक नही वीडियो के स लाफिज